दोस्तों नमस्कार। खेल तो बदलने लगा है। एक ऐसा खेल शुरू हो रहा है जिसमें 48 घंटे के बाद आप किसे टेलीफोन पर बात करते हैं, आपकी आवाजाही कहां पर होती है, किन नेताओं से आप मुलाकात करते हैं, उन नेताओं पर जो 2024 के चुनाव में सत्ता बनाने बिगाड़ने की स्थिति में आ सकते हैं, वो साथ रहें या दूसरी तरफ चले जाएं, नजर उन पर रखनी पड़ेगी। लेकिन क्या वाकई ऐसी स्थिति आ गई है? यह सवाल धीरे-धीरे बड़ा हो चला है। चुनाव प्रचार का आखिरी चरण आज खत्म हो गया और परसों वोटिंग होगी, लेकिन 48 घंटे के बाद इस देश का चुनाव को लेकर Exitpoll सामने होगा और Exitpoll के जरिए एक हल्की सी तस्वीर नहीं बल्कि एक बड़ी तस्वीर इस देश के सामने होगी कि 2024 का जनादेश जाएगा तो किस दिशा में जाएगा। यानी एक धुंधली तस्वीर जो अभी तक बनी हुई है, जिसमें दावे प्रतिदावे हर कोई कर रहा है, यह तस्वीर 1 जून शाम के बाद से साफ होने लगेगी और उसी के बाद से सिलसिला शुरू होगा। क्या वाकई दिल्ली में मौजूदा सत्ता के साथ खड़ा हुआ जाए या ना खड़ा हुआ जाए। और राजनीतिक तौर पर इस दौर में जो ना इंडिया गठबंधन के साथ थे और ना ही NDA गठबंधन के साथ, लेकिन दिल्ली में bjp की सरकार, तो ऐसे में bjp का साथ संसद के भीतर और बाहर अलग-अलग मुद्दों पर दिया गया और उसमें एक बड़ा अंतर आपको 1 जून के बाद दिखाई देने लगेगा। 1 जून को ही दिल्ली में congress के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने मीटिंग बुलाई है। इस मीटिंग को लेकर पहले कई नेताओं ने यह कहा कि दरअसल उस दिन आना मुश्किल होगा, लेकिन अब जो जानकारी निकल कर आ रही है उसमें कमोवेश हर नेता पहुंचेगा। और नेता के पहुंचने का मतलब यह है कि उसने अपने तमाम सलाहकारों को या अधिकारियों को निर्देश दे दिया है कि तैयार रहिए, 1 तारीख को दिल्ली जाना है। उसमें आप किसी भी नेता का नाम रख सकते हैं। लेकिन सवाल इंडिया बैठक से इंडिया बैठक के नेताओं के बाहर के नेताओं का है। क्या वाकई टेलीफोन की घंटी भुवनेश्वर से बजेगी? क्या वाकई टेलीफोन की घंटी इस दौर में कहीं आपको किसी भी रूप में आंध्र प्रदेश से सुनाई देगी? क्या इस दौर में महाराष्ट्र के भीतर राजनीतिक उथल-पुथल बड़ी दिखाई देगी? कल तक जो साथ खड़े थे हरियाणा के भीतर bjp के साथ, उनको लेकर भी सवाल होगा। क्या घंटी गुवाहाटी से भी बचेगी जहां पर असम गण परिषद है? एक लंबी फेरिस्त जो बता रही है कि दरअसल 1 जून को Exitpoll के बाद सवाल यह नहीं कि इंडिया टूटेगा, सवाल यह है कि NDA बचेगा या नहीं बचेगा। और राजनीतिक तौर पर 100 सीटों के घटनाक्रम इस दौर में बड़े हो चले हैं और ये इसलिए बड़े हो चले हैं कि 2019 के चुनाव में 190 सीटों पर congress और bjp आमने सामने थी। इन 190 सीटों में से 176 सीट bjp ने जीती थी, सिर्फ 14 सीट congress ने जीती थी। लेकिन जो नजर आ रहा है उसके मुताबिक congress का आंकड़ा 14 से बढ़ते बढ़ते 74 तक जा रहा है। यह सबसे नीचे की लकीर है और 74 के आगे भी वो जा सकता है। और उसको भी अलग-अलग राज्यों के हिसाब से जब परखा गया तो उसमें बहुत सारी ऐसी स्थिति अब नजर आने लगी है जिससे लगने लगा कि दरअसल 303 के जिस बहुमत के साथ के आंकड़े पर bjp 2019 में खड़ी थी, 2024 में congress अपने बूते उसमें सेंध लगाएगी और एक झटके में bjp कहीं नीचे तो नहीं आ जाएगी। और उसका बाद दूसरा काम तो महाराष्ट्र, बिहार, उत्तर प्रदेश में गठबंधन के सहयोगी कर ही डालेंगे। तो राजनीतिक तौर पर इस घटनाक्रम की नब्ज को हर कोई पकड़ रहा है। इस सिलसिले की शुरुआत हमें लगता है congress के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से करनी चाहिए, जो आज खुले तौर पर यह कहने से चूके नहीं, अब एक वैकल्पिक सरकार बनने वाली है। यूपीए वन और यूपीए टू जिस तर्ज पर काम कर रहा था, उसी तर्ज पर 2024 की सरकार का गठन होगा, यानी गठबंधन की सरकार अब बनने वाली है। इतना कॉन्फिडेंस क्यों आ गया, इस पर बात करें उससे पहले इन बातों को सुन तो लीजिए।
में विश्वास है कि 4 जून 2024 को इस देश में जनता एक नई वैकल्पिक सरकार का जनादेश देगी। इसीलिए दो बार पढ़ा मैं। इंडिया गठबंधन पूर्ण बहुमत की सरकार बनाएगा और हम सभी मिलकर यूपीए वन और यूपीए के तर्ज पर इस देश को एक इंक्लूसिव, नेशनलिस्टिक, डेवलपमेंटल सरकार देंगे और सभी को साथ लेकर हम आगे बढ़ेंगे।
दरअसल इस कॉन्फिडेंस की सबसे बड़ी वजह congress का अपना चुनावी राजनीति का इतिहास है, जिसे पलटा गया और मौजूदा वक्त के साथ जब खड़ा किया गया तो congress ने यह पाया कि दरअसल सिर्फ 9 से 10 फीसदी वोट का अंतर एक झटके में उसे 100 सीटों का लाभ पहुंचा देगा। और जहां-जहां bjp सामने खड़ी थी वहां-वहां उसे लाभ हो रहा है, क्योंकि उसके साथ इस वक्त गठबंधन का सहयोग है या कहें छत्रपों के वोट ट्रांसफर हो रहे हैं। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि खुद bjp और congress अगर दोनों के चुनावी इतिहास को आप एक क्षण के लिए पलट लें और 2024 में आकर खड़ा होना चाहें तो उससे पहले एक चीज दिमाग में रखिए, congress ने सबसे ज्यादा सीटें उन्नीस में जीती थी। उस वक्त congress को उनचास फीसदी वोट मिले थे और 404 सीट मिली थी, लेकिन अगले ही चुनाव में साढ़े नौ परसेंट वोट कम हो गए, यानी 39.5 परसेंट वोट हो गया और सीटें 207 सीट कम हो गई और एक झटके में congress 197 पर आ गई। और अगर इसी परिप्रेक्ष्य को और थोड़ा आगे ले जाइए कि 2009 में congress के पास साढ़े अट्ठाईस परसेंट वोट थे और उसकी सीटों की तादाद 206 थी, मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे, लेकिन जैसे ही पलटती है bjp के भीतर की चीजें और 2014 में मोदी का जो तूफान आता है वह एक झटके में तकरीबन 9 फीसदी वोट congress के कम कर देता है और 28.5 से घटकर वह 19.5 पर आ जाती है और सीटें 206 से घटकर 44 पे आ जाती है, यानी एक सौ बासठ सीटों का नुकसान। 9% का वोट congress को क्या वाकई चाहिए और इस देश के भीतर में congress जिस कमाल की उम्मीद कर रही है उस कमाल की दिशा में बढ़ जाएगी? हालांकि bjp का अपना इतिहास भी कमोवेश वैसा ही रहा है, उसी अंदाज में बहुत कम फीसदी वोट से वो छलांग मारती है, क्योंकि याद कीजिए उन्नीस सौ चौरासी में उसे सिर्फ 2 सीट मिली थी, उस वक्त उसके पास साढ़े सात पौने आठ परसेंट के वोट हुआ करते थे, लेकिन अगले चुनाव में 1989 में वो 83 सीट जीत गई, 81 सीटों की छलांग मारी, लेकिन वोट का परसेंटेज 11.36% रहा, यानी सिर्फ साढ़े तीन परसेंट वोट ही बढ़े। और अगर 2009 और 2014 के भी अंतर को bjp से परखिए तो साढ़े बारह परसेंट का वोट का अंतर आता है। 2009 में bjp के पास 18.8% वोट और 2014 में इकतीस दशमलव तीन चार फीसदी वोट और सीटों का अंतर 116 से छलांग मारकर दो सौ बेरासी। बात इससे भी 2024 की साफ हो नहीं पा रही है। यह तो दरअसल एक राजनीतिक जमीन है जो बता रही है कि 9 से 10% के वोट पर क्या कुछ हो सकता है इस देश के भीतर में और आप कितना बड़ा कमाल कर सकते हैं। और जब इन पन्नों को आप लेके आते हैं तो congress के गठबंधन को समझिए। महाराष्ट्र, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, बिहार, दिल्ली, झारखंड, गुजरात, गुजरात में आम आदमी पार्टी के साथ वो खड़ी है, इन तमाम जगहों पे उसके वोट का परसेंटेज कितना बढ़ेगा? कम तो होगा नहीं। और पिछली बार कोई सहयोगी नहीं था, इस बार इन तमाम राज्यों में सहयोगी हैं तो वोट परसेंट तो बढ़ेगा। अगला सवाल है कि अपने बूते जहां वो चुनाव लड़ रही है वो राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, हरियाणा है, हिमाचल है, इन जगहों पर अपने बूते, उत्तराखंड में भी अपने बूते हैं, वह उड़ीसा में भी अपने बूते हैं, तेलंगाना में भी अपने बूते हैं, लेकिन इन राज्यों के अक्स तले अगर फिर परखिए तो कितने परसेंट वोट बढ़ेंगे? congress के अपने एनालिसिस तहत सबसे बड़ा परिवर्तन जो नजर आ रहा है तीन चार राज्यों में कर्नाटक, महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और बिहार है। इन तमाम जगहों पर देखिए तो congress कर्नाटक में ही अपने बूते हैं और राजस्थान में अपने बूते हैं, बाकी तीन राज्यों में सहयोगी हैं। और इस परिस्थिति के भीतर क्या यह माना जाए कि अगर 8, 9, 10 परसेंट का इजाफा सहयोगी दलों के वोट के साथ जुड़ जाता है, जो उनके अपने वोट उस राज्य के भीतर कहीं औसतन निकालिएगा तो 15 फीसदी औसतन सहयोगियों के वोट थे, उसमें से सभी वोट शिफ्ट नहीं होना है, सिर्फ 10 परसेंट का वोट शिफ्ट होना है और वो शिफ्ट एक झटके में congress को 150 तक पहुंचा सकता है क्या? यह स्थिति congress के भीतर कहीं ना कहीं चहक रही है। इसीलिए मल्लिकार्जुन खड़गे जिस अंदाज में नजर आ रहे थे वो बहुत साफ था। जब हम 190 सीटों का जिक्र कर रहे हैं तो congress ने एक एनालिसिस अपने तौर पर उत्तर भारत और पश्चिमी भारत का भी किया है कि वहां पर कितना लाभ उसे मिल सकता है। और बड़ी बात यह है कि खास तौर से सीधी टक्कर नॉर्थ इंडिया में पिछली बार उसके साथ 106 सीट पर थी bjp के सामने और 100 सीट bjp जीत गई थी। और उसमें ध्यान दीजिए मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, हरियाणा, बिहार, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, दिल्ली, चंडीगढ़, पंजाब, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड शामिल है। जब इसका एनालिसिस किया जा रहा है तो पिछली बार इन राज्यों में सिर्फ congress ने 6 सीट जीती थी, इस बार उसमें कम से कम 25 सीटों का इजाफा हो रहा है, यानी वो 31 तक पहुंच रही है, जो 50 तक भी पहुंच सकती है। और ये वो राजनीतिक ताकत है जो कि पहली बार लोकसभा सीटों के आसरे उसको लग रहा है कि उसे लाभ मिल रहा है। कॉन्फिडेंस की वजह यही है। और इस वजह के साथ साथ अगर पश्चिमी भारत के हिस्से में जो चार राज्य आते हैं, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा और दमन दीव, उसमें भी परखिएगा तो महाराष्ट्र के भीतर में उसको लगभग 12 सीट का लाभ मिल सकता है, इसका अंदाज वो लगा रही है। यानी दक्षिण भारत, नॉर्थ ईस्ट, इन तमाम जगहों पर जोड़िएगा तो पहली लकीर 53 सीटों की खिंच रही है, यानी 190 सीट में से 53 और पिछली बार 14 सीट जीती थी, यानी 67 सीट। ये नीचे की लकीर है। ऊपर की लकीर में उसको जो नजर आ रहा है इस देश के भीतर में, वह कम से कम 85 से 90 सीटों के बीच का आकलन कर रही है। तो क्या वाकई 1 जून को Exitpoll के साथ ही बड़े-बड़े नेताओं की आवाजाही शुरू हो जाएगी और उस फेरिस्त में क्या वाकई बड़े-बड़े नाम हैं? यह सवाल इसलिए है क्योंकि इन सवालों के तहत ही इस दौर में ध्यान दीजिए, जिन बातों का जिक्र हो रहा है चुनाव प्रचार के वक्त हुआ और अब जिन बातों का जिक्र हो रहा है उसमें जोड़-तोड़ या उथल-पुथल की परिस्थितियां बहुत साफ तौर पर है।
सवाल है कि इसी साल महाराष्ट्र में चुनाव होने हैं, हरियाणा में होने हैं और झारखंड में होने हैं विधानसभा के चुनाव, तो क्या वाकई एकनाथ शिंदे और अजीत पवार इस लोकसभा चुनाव के बाद bjp के साथ खड़े रहेंगे या उन्हें समझ में आ जाएगा कि राजनीति कैसे साधनी है और सब कुछ लोकसभा चुनाव के परिणामों पर पड़ा है? यह एक पहला सवाल है। दूसरा सवाल, जो बाहर से संदेश देते रहे कि हम आपके साथ हैं, उसमें naveenpatnaik, उसमें खास तौर से jaganreddy, ये दो महत्वपूर्ण प्लेयर के तौर पर हैं। अब सवाल यह है कि इन दोनों राज्यों में विधानसभा के चुनाव भी हुए हैं और राजनीतिक तौर पर खटास इस दौर में जो उभरी है, इनके सामने द्वंद्व नहीं बल्कि एक तरफा सोच रही कि दिल्ली के साथ खड़े होंगे तो राज्य में लाभ मिलेगा, लेकिन राज्य में लाभ मिले ना मिले, लेकिन राज्य के गवर्नेंस को लेकर ही अब केंद्र ने जब हमला इन दोनों राज्यों के चुनाव के वक्त राज्य सरकारों पर किया, तब सवाल यह है कि जैसे ही Exitpoll आएगा टेलीफोन की घंटियां घनघनाने लगेगी और NDA के भीतर के जो अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज हैं उसको भी अगर आप सिर्फ शिवसेना और अजीत पवार के एनसीपी को मत देखिए, आप सोचिए कि राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी जो पशुपति कुमार पारस हैं वो क्या सोचेंगे, असम गण परिषद वो क्या सोच रही है, सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी उसके भीतर क्या खलबली होगी, जो महाराष्ट्रवादी गोमांतक पार्टी है वो क्या सोच रही है, जननायक जनता पार्टी हो, निषाद पार्टी हो, और इन सब के बीच nitishkumar को भी याद कर लीजिए। तो क्या राजनीतिक तौर पर एक बड़ा घटनाक्रम दिखाई दे रहा है? और यही वो वजह है जो प्रधानमंत्री अब योग की दिशा में जा रहे हैं और वो आज शाम में पहुंच गए, जो कन्याकुमारी के भीतर विवेकानंद रॉक है वहां पर जब वो पहुंच गए और उसके बाद अब उनकी तंद्रा जो है वह टूटेगी एक तारीख की शाम को ही, जिस वक्त दिल्ली में मल्लिकार्जुन खड़गे बैठक कर रहे होंगे। और इस दौर में प्रधानमंत्री ने इस देश को घूम घूम कर खूब प्रचार किया, 200 से ज्यादा रैलियां, रोड शो या जो कहना है कीजिए, 80 से 85 इंटरव्यू उन्होंने दिए हैं। और उसके बाद अब वह विवेकानंद रॉक में 30 तारीख यानी आज की शाम से लेकर 1 तारीख की शाम तक वहां बैठेंगे, जहां 3 सागर का मिलन होता है, हिंद महासागर, बंगाल की खाड़ी और अरब सागर। इन तीनों का जहां मिलन होता है उस जगह पर बैठें। और NDA का मिलन जिन 38 पॉलिटिकल पार्टीज के साथ था, जिसमें अधिकतर पार्टियां तो नॉर्थ ईस्ट की थी, उसमें से लगभग एक दर्जन पॉलिटिकल पार्टी क्या करेगी क्या नहीं करेगी कोई नहीं जानता है, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट को लेकर मणिपुर के जरिए एक बड़ी लकीर इस दौर में खिंच चुकी है। तो क्या वाकई NDA के भीतर के कद्दावर नेताओं के सामने भी एक जून Exitpoll के बाद मुश्किल निर्णय की क्षण में आने वाले हैं, या फिर ऐसी परिस्थिति आने वाली है जिसमें जो बाहर थे अब वो समझ जाएंगे किनके साथ खड़े होना है, क्योंकि यूपीए वन और यूपीए टू का जिक्र मल्लिकार्जुन खड़गे ने दिल्ली में आज कर दिया। लेकिन दूसरी तरफ प्रधानमंत्री इस बात को जान रहे हैं कि इस देश के भीतर बड़ा ही आक्रोश उन युवाओं में है जो अग्निवीर से जुड़े थे, और आज प्रधानमंत्री अग्निवीर को लेकर और सेना के साथ उसको जोड़ते हुए जिस तरीके से गुस्से में आ गए, वो गुस्सा इस बात को लेकर भी बताता है कि वह जो सोच रहे हैं विपक्ष वैसा नहीं सोचता है, और दूसरी तरफ वह जो सोच रहे हैं इस देश का युवा भी वैसे नहीं सोचता है। और सेना को लेके जो राष्ट्रीय भावना जगाने की सोच इससे पहले रही, पहली बार चुनावी मैदान में वह पिछड़ते चले गए। इसीलिए इतने गुस्से के साथ भाषण देते हुए आज प्रधानमंत्री मोदी नजर आए और इस भाषण के बाद उन्हें विवेकानंद रॉक जाना है।
मोदी का लक्ष्य भारत की सेनाओं को सबसे ज्यादा आधुनिक बनाना है, सबसे ज्यादा सामर्थ्यवान बनाना है, सच्चे अर्थ में आत्मनिर्भर बनाना है। लेकिन मोदी के इस अभियान से इंडी वालों की काली कमाई के रास्ते बंद होते हैं, इसलिए ये मोदी पर अपना गुस्सा निकाल रहे हैं। सिर्फ 26 जनवरी में परेड के लिए सेनाएं तैयार नहीं की जाती है, सेना लड़ाई के लिए तैयार की जाती है, दुश्मन के दांत खट्टे करने के लिए तैयार की जाती है, मां भारती की रक्षा के लिए तैयार की जाती है। लेकिन इन्होंने सेना को भी राजनीति का हथियार बना दिया है। इससे बड़ा पाप कोई नहीं कर सकता है। और मैं indiaalliance वालों को कह रहा हूं, मैं चुप बैठा हूं, इसका मतलब ये समझिए, गलती मत कीजिए मोदी को समझने की। अगर मोदी जिस दिन मुंह खोलेगा तुम्हारी सात पीढ़ी के पाप निकाल करके रख दूंगा।
असल में कोई गुस्से में अगर भाषण दे रहा हो तो उसके दो ही मतलब होते हैं, या तो उसे लगने लगा हो कि वह चुनाव हार रहा है और हारने के निर्णय से पहले वह जनता को बता दे कि उसके जहन में क्या कुछ है, तो क्या प्रधानमंत्री के भीतर का गुस्सा इसी बात को प्रकट करता है कि वो ऐसा सोच रहे हैं? लेकिन दूसरी तरफ Rahul Gandhi भी आज गुस्से में नजर आए।
दरअसल उनका गुस्सा उन परिस्थितियों को लेकर था जो उन्हें लगते रहा कि आखिर उनकी संसद सदस्यता क्यों छीनी गई, उनके सरकारी घर को क्यों छीना गया, उनके खिलाफ एक दो नहीं दो दर्जन से ज्यादा केस इस देश की अलग-अलग अदालतों में क्यों चलाए जा रहे हैं। इस देश के भीतर में ईडी उनसे 55 घंटे पूछताछ करती है, निकलता कुछ भी नहीं है। तो क्या यह सरकार सिर्फ और सिर्फ परेशान करने के लिए है? तो क्या उन्हें यह महसूस होने लगा है वो हार रहे हैं या जीत रहे हैं? शायद दोनों परिस्थितियाँ दोनों के साथ हो सकती है, एक तरफ प्रधानमंत्री मोदी और दूसरी तरफ Rahul Gandhi. लेकिन पहली बार भाषण देते वक्त जब इन बातों का जिक्र हो रहा है तो यह भी अंदाज कोई भी कर लेगा कि शायद अब वो वक्त करीब आ गया है जब सत्ता हमारे हाथ में होगी और तब हम बताएँगे कि दरअसल हमारे खिलाफ जो भी कार्रवाई इस देश के भीतर दिल्ली में बैठी हुई सत्ता ने की, यानी मोदी सरकार ने की, तो उसका जवाब दिया जाएगा। क्या यह अंदाज राहुल का इसीलिए आज नजर आया?
bjp के खिलाफ लड़ता हूँ। मेरे खिलाफ bjp ने 24 केस किए हैं, डिफेमेशन के केस, क्रिमिनल केस, दो साल की जेल करवा दी, मेरी लोकसभा की सदस्यता ले गए, 50 घंटे मेरा ईडी ने इन्वेस्टिगेशन किया, इंटेरोगेशन किया, मेरा घर उठा के ले गए। जब ये मेरा घर ले गए, मैंने इनको चाबी दी और इनसे कहा, ये जो तुम्हारा घर है, सरकारी घर है, मुझे नहीं चाहिए। मेरे हिंदुस्तान में करोड़ों घर हैं, ओडिशा के जनता के दिल में मेरा घर है, बाकी देश, बाकी प्रदेशों के लोगों के दिल में मेरा घर है, तुम्हारा घर नहीं चाहिए, ले लो, उठा के ले लो।
एक बात तो साफ है, इस देश के भीतर में bjp के सामने राष्ट्रीय तौर पर congress ही खड़ी है। इंडिया गठबंधन के भीतर दो दर्जन से ज्यादा राजनीतिक दल हो सकते हैं, अलग-अलग राज्य के बड़े कद्दावर क्षत्रप हो सकते हैं, लेकिन देश भर में जितनी सीटों पर bjp और congress सामने सामने है, अगर वो राजनीतिक हवा congress के हक में इंडिया गठबंधन के वोटों के ट्रांसफर होने के साथ जुड़ गई है तो मतलब बहुत साफ है कि परिस्थिति पलट रही है। और शायद यही अंदाज और यही अपने तौर पर समझ congress और Rahul Gandhi की है, क्योंकि ध्यान दीजिए 2014 में congress के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी था, इस वक्त ऐसा कोई एंटी इनकम्बेंसी congress के खिलाफ नहीं है। वह तो मौजूदा सरकार और सत्ता के खिलाफ होगा जो मोदी सरकार होगी। दूसरी तरफ 2019 में पुलवामा और बालाकोट के जरिए जो राष्ट्रवाद और सेना को लेकर परिस्थिति इस देश में पैदा हुई थी, इस बार वैसी भी स्थिति नहीं है। और यह भी ध्यान दीजिए कि जिस लाइन पर आरएसएस चलती रही, bjp उसे पूरा करने की बात कहती रही, अब वो तीन मुद्दे भी गायब हो गए। धारा 370 हो, अयोध्या में राम मंदिर हो या कॉमन सिविल कोड हो।
अब इस पर बहस की कोई गुंजाइश नहीं, अपने तौर पर मोदी सरकार ने जो करना था करके दिखला दिया। और इसके साथ ही इस चुनाव में इसीलिए ना हिंदू मुस्लिम था, ना आतंकवाद था, ना पाकिस्तान काम कर रहा था। शायद इसीलिए ध्यान दीजिए, जब शुरू में सीएसडीएस जो सरकार द्वारा पैसा दिए के बाद वो संस्था चलती और अपने तौर पर इस देश की सामाजिक आर्थिक परिस्थितियों का आकलन करके बतलाती है, उसने कहा था कि इस देश में जमीनी मुद्दे इस चुनाव में रेंग रहे हैं। और ये वजह शायद congress के नहीं बल्कि इस देश की जनता के हक में गई। और जनता के हक में जाने का मतलब था कि bjp के सामने क्या वाकई शिकस्त शुरू में ही आ गई थी, जो वो सोच रही थी कि नहीं होगी, क्योंकि महंगाई का मसला, बेरोजगारी का मसला, संविधान का मसला, जातिगत जनगणना का मसला, अगर इन चार मुद्दों के इर्द गिर्द भारत की जातीय समीकरणों को आप परखना शुरू करें और इससे पहले उन तमाम चुनावों में जो भी वोट बैंक या वोटों के समीकरण जातीय आधार पर हुए हों या धर्म के जरिए वोटों के ध्रुवीकरण को सोचकर हुए हों या अलग-अलग मुद्दों के आसरे परखे गए हों, तो ध्यान दीजिए 2024 का चुनाव सीधे-सीधे जनता के मुद्दों से जाकर जुड़ गया। इसीलिए राजनीतिक दल के तौर पर congress या इंडिया को बहुत मशक्कत नहीं करनी पड़ी, बल्कि उसे जनता के पीछे खड़े होना था। और यही वो वजह है जिन वजहों के बाद अब शायद इस देश के भीतर में राजनीति करने वाले वो तमाम नेता जो कल तक NDA में साथ थे या कल तक मोदी सरकार के साथ अलग-अलग मुद्दों पर खड़े दिखाई दे रहे थे, उन सभी के सामने भविष्य की राजनीति को लेकर एक बड़ा सवाल यह है कि अगर अब वह भी 1 जून को Exitpoll की परिस्थितियों के बाद और 4 जून तक परिस्थिति आते आते अगर उन्होंने अपनी राजनीति को अब 10 बरस के बाद नहीं संभाला तो मुश्किल होगी। और इस मुश्किल पर ही नजर रखने के लिए सरकार भी नजर रख रही है 1 जून के बाद कहां-कहां से किस-किस का टेलीफोन किस-किस के घर खड़खड़ाता है और किसकी मुलाकात किसके साथ होती है, नजरें इस पर भी होगी। लेकिन एक बात तो कही जा सकती है, ये चुनाव bjp का नहीं, मोदी और शाह का चुनाव। यह चुनाव NDA का चुनाव नहीं, यह मोदी और शाह का चुनाव। और दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन था, शायद इसीलिए अलग थलग कौन पड़ेगा, कैसे पड़ेगा और चुनाव की परिस्थिति में Exitpoll क्या 1 जून की शाम यानी 48 घंटों के बाद जो नजारा इस देश में राजनीतिक उथल-पुथल का राष्ट्रीय तौर पर नजर आएगा, अभी से उसे आप महसूस करना शुरू कर लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।